हाई मैं परश्रान आप सभी का अपने योटूब चैनल एक वीटी टू कम्यूटी में सुवागत करता हूँ तो आज मैं आपको इस वीडियो में काफी क्रूशियल चीज बताने जा रहा हूँ मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ कि options buyer क्या-क्या biggest mistakes करते हैं उसके कारण से वह अपने trade को loss में convert कर लेते हैं तो सबसे पहले क्या-क्या mistakes करते हैं वह mistakes मैं आपको एक-एक करके highlight करूँगा एक-एक करके बताऊँगा फिर आप उस mistakes को कैसे avoid कर सकते हैं कैसे आप उसको सुधार सकते हैं और उस mistakes को avoid करके कैसे आप अपने trade को loss से profit में convert कर सकते हैं ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में detail से बताने जा रहा हूं तो अगर आप options trading करते हैं या फिर options trading को लेके interested हैं तो आप इस वीडियो में last तक बने रहें तो चलिए start करते हैं options trader जो सबसे पहला और biggest mistake करते हैं उसमें से यह है कि वो otm options buying करते हैं यानि वो आपका out of money options buying करते हैं तो अगर आप अपना trade को कितना भी accurate कर ले कितना भी secure कर ले लेकिन अगर आप otm options buying करते हैं तो आपका trade का जो accuracy level होगा वो 50% से जादा नहीं हो सकता इसी level का आपका profit probability होगा तो अगर आपको profit probability अपना increase करना है तो otm buying को avoid करना होगा और otm buying के जगा पे आपको in the money call options या फिर put options को buying करना होगा चाहे आप कुछ भी buy करें call options buy करें या फिर यहाँ पे आप put options buy करें हमेशा कोशिस क्या करना है कि आपको इंदमनी कॉल अप्शन से बाइंग करना है अगर बाइचांस कभी-कभी आपको पैसे की कमी हो जा रहा है तो आप यहाँ पे ATM पे जा सकते लेकिन कभी-कभी, हमेशा ने ATM से नीची, ATM पे गलती से भी नहीं जाना है यहाँ पे बहुं, ऑप्शन से आगे और यहाँ पे आपको डीटिएल से बताुँगा कि क्यों आपको ओटियामी अनी आपतल मनी प्रेकांस बॉप्शन करना प्रेफर नहीं करना धुरा यहाँ से आपको ध्यान से समझना होगा तो अभी जो market trade कर रहा है आपका 17,550 के level करीब trade कर रहा है और हमें लग रहा है कि market आपका expired तक यानि 25th of August तक जो कि आपका monthly expired अगस्त मंत का 17,700 या 17,750 के level तक आ सकता है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे 17,700 के strike price का call options buying करेंगे जो कि आपका OTM है जिसका premium अभी आपका लगबग 40 रुपीच के करीब तो यहाँ पर अगर price आपका ऊपर आया और यह आपका 17,700 चोड़ी 17,750 के level पर जाके expire दिया तो यहाँ पर मुझे profit कितना मिलेगा market आया है लगबग 200 point मेरे favor में जैसा हम सोच वे थे market मेरे favor में 200 point आया लेकिन profit मुझे कितना मिलेगा सिर्फ मुझे 8 point का profit मिलेगा क्योंकि 17,700 के strike price का जो value रहेगा 50 rupees रहेगा और हमने यहाँ पर buy कितने पर किया था 42 पर buy किया था तो total मुझे सिर्फ 8 point का ही profit होगा और जबकि market मेरे favor में 200 point का moment किया तो यही नुकसान होता है अगर हम OTM options buy करते हैं तो मेरा profit probability बहुत घड़ गया अब इसी के जगा पे अगर हम इंदमनी call options buying किया supported हमने 17,500 के strike price का call options buying किया इसके जगा पे तो इसका अभी strike price से लगबग आपका 100 rupees के करीब और अगर market आपका यहीं पर आया 17,750 के label पे ही आया यहीं मारकेट यहां से लगबग आपका 200 point का upside move दिखाया तो इसका optimum कितना हो जाएगा इसका जो real value होगा वो का लगबग आपका 250 के करीब तो 250 minus 100 कर दें यहां पे मुझे 150 point का movement यहां पे हमें देखने को मिलेगा यहीं 1500 point का momentum यहां पे हमें clear cut देखने को मिलेगा 1500 point का profit मुझे देखने को मिलेगा यहां पे मुझे 8 point का profit मिलवा था same 200 point के momentum पे और यहां मुझे 1500 point का profit मिलवा same 200 point के momentum पे हम सिर्फ क्या किया slightly in the money call options को यहां पे buying किये तो यही benefit होता अगर आप in the money call options बाइंग करो या फिर आप out of money call options बाइंग करो तो इसलिए हम क्या करते हैं इसलिए हम prefer करते हैं in the money call options को बाइंग करना जहां पर हमें profit ज्यादा मिलता है अब हमें यहां पर पैसा ज्यादा जहूर लगता है लेकिन हमें profit भी देख सकते हैं कितना ज्यादा difference हमें profit में देखने तो अगर आपके पास sufficient पैसा है तो इन दमनी में trade करो पैसा नहीं है तो trade मत करो क्योंकि यहां पे नुकसान होने के chances कम है अगर anyhow market आपका 17 750 के लेवल से नीचे closing दे दिया यहां पे मुझे नुकसान उठाना परेगा लेकिन अगर यहां पे अगर अगर आपका 17650 के लेवल प क्यों मैं आपको in the money call options buying करना बोल भाऊ हूं सकेंड biggest mistake जो generally options भॉय करते हैं वो क्या करते हैं वो range bond market में भी options buying prefer करते हैं जबकि range bond market में हमें options buying avoid करना होता है क्योंकि जब market आपका range bond होता जो आपका time value होता है जो time decay होता है options premium का जो decay होता वो काफी fast होता है तो यहां पर अगर आप call options buy कर लो या पको options buy कर लो या दोनों एक साथ buy कर लो दोनों में यहां पर आपको loss उठाना परेगा इसलिए जब भी market आपका range bond हो आप यहां पर options buying को avoid करोगे अब हम range bond market को कैसे identify करेंगे चली इसको चार्ट पर चलके हम समझते हैं तो यहां पर हम चार्ट पर आगे और देख सकते हैं यह आपका निफ्टी का 5 मिनट वाला चार् जिसके lowest point को लेते हुए हम एक line draw करते हैं और highest point को लेते हुए एक line draw करते हैं अब देखिए लगभग पहला half तक price आपका इसी range के बीच में move कर रहा है अब जैसे हमने देखा है कि market अपने first half में एक range को ही पगड़ लिया और range के बीच में move कर रहा है तो हमें क्या करना आग आपका parallel channel का formation दिखे और price आपका एक narrow range में move करता हुआ दिखे तो options buying avoid करना नहीं call options नहीं put options buying करना क्योंकि यहां पर अगर आप buy करोगे कुछ भी तो आपको loss से कोई नहीं बचा सकता है तो बहुत बड़ा mistakes यह भी करते हैं generally options buy कि इस range one market में भी वो trade करने को आतूर हो जाते और यहां पर वो जबरदस्ती का trading positions ले लेते हैं इससे आपको बचना है तीसरा mistakes जो generally options buy करते हैं जिसके करने सुनको नुकसान उठाना पड़ता वो हता है कि वो trading stop loss का इस्तेमाल नहीं करते हैं आपको हमेशा trading stop loss का इस्तेमाल करना पड़ेगा है इसका benefit क्या है मैं हमेशा regular इसके बारे में वीडियों बात करते रहता हूं यहां पर छोड़ा सा और भी दे देता हूं सबको टैट आपने कोई भी stocks को 100 रुपीज के price पर buy किया आपका यहां पर target price है 200 का और यहां आपने आपने जो SL लगाया वो 70 रुपीज करीव SL लगाया अब price क्या हुआ हुआ है तो मेरा SL 70 पे है तो हम यहां पर SL 70 पे नहीं रखेंगे SL को हम 12 करके ऊपर साइड की तरफ लाएंगे अब SL को हम कहां पे लेएंगे अब हमारा जो stop loss हो जाएगा वो 120 के करीब हो जाएगा यह नहीं अगर यहां से market वापस नीचे भी लौटता है तो मुझे यहां पर 20 point का profit profit मिलेगा ही मिलेगा यह नहीं यहां पर हमने 20 point के profit को secure कर लिया और जो हमें loss हो सकता था उस loss को यहां पर हमने literary avoid कर दी यह नहीं अब यहां पर हमारा trade का accuracy level कितना हो जाएगा 100% accuracy level हो जाएगा अब यहां पर हमें ज्यादा कोई tension नहीं लेना अगर price यहां से आपका वापस स 180 चला गया तो हम क्या करेंगे वापस से 12 stop loss को increase करके 140 करी भी लियाएंगे और उपर किया तो target hit करेगा नीचे आया तो मेरा 40 point का profit secure होगा इसी तरीके से जैसे जैसे price आपका उपर जाएगा ऐसे ही आप यहां पे अपने stop loss को increase करते वे चलेंगे इसी को बोलते हैं 12 stop loss यह न सारा पैसा एक ही single trade में लगा देते हैं आपको यह का नहीं करना अगर आपके पास यहां पर 10,000 रुपीज है और आप इससे trade करें और आप जैसे nifty के strike price 17500 में ले रेते हैं इसका premium है 100 रुपे करी तो पूरा का पूरा पैसा से यहां पर buying नहीं कर लेना हमें क्या करना हमें 50% amount use करना है यह नहीं हम यहां पर सिर्फ 5000 यूज करेंगे और इस पैसा से जितना buy हो सकता वो हम buy करेंगे हम अपना 50% fund safe करके रखेंगे क्यों रखेंगे क्योंकि यहां पर अगर मुझे नुकसान हुआ तो उस loss को recover करने के लिए हमें वापस से fund add करने की ज़रूरत ना पर ना कई बार क्या होता है लोग profit बना लेते हैं यानि 10,000 रुपय है उससे अगर आपने यहां पर 50,000 बना लिया है profit बना के तो इस 50,000 को भी single trade में नहीं लगा देना है यहां पर भी क्या करना साथ पहले आपको जो आपका initial investment है 10,000 का उसको आपको बाहर निकाल लेना है यह exit हो गया यहनि आपका जो amount था principle amount वो secure हो गया अब आपके पास बचा कितना 40,000 अब इस 40,000 को भी एक साथ नहीं लगा देना क्योंकि यह profit बाला पार्ट है यहां पे भी आपको सिर्फ इसका 50% 20,000 ही लगाना है और इसी से जितना buy हो सकता वो buy कीजे बांकि हमेशा 50% आपको अपने demand account में save करके रखना है तो इस तरीके से single trade में पूरा पैसा नहीं लगाना है next mistakes जो करते हैं वो क्या करते हैं perfect entry और exit point वो find नहीं करते हैं यहां पे आप कोई भी strategy यूज़ कर लिजे चाहिए आप higher high higher low pattern यूज़ कर लिजे या फिर कोई और दूसरा pattern यूज़ कर यूज़ कोई भी basis पर हमें perfect entry point पता होना चाहिए exit point पता होना चाहिए और साथी साथ यहां पर हमारा stop loss भी fix होना चाहिए तो यह चीज़ कैसे हम perfect कर सकते हैं चलते हैं और इसको थोड़ा समझ लेते हैं यहां पर चार्ट पे आ गए और हम यहां पर क्या सिखेंगे कि हम अ 99 अगस्त की चार्ट के यहां पर हम बात करें प्राइस आपको अपन हुआ और एक रेंज में ट्वेट करने लग गया तो यहां पर हम क्या करेंगे हाई को जॉइन करते हुए एक लाइन ड्रॉर करेंगे अब देखें यह हमारा क्या बन गया यह हमारा सिमेट्रिकल का फॉर्मेशन कर दिया है अब यहां पर हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा देखें जैसे इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा यहां पर हम क्या करेंगे इंट्वी लेंगे सेल साइड की तरफ टागेट पैस क्या होगा देखें यह लेवल हमारा फॉस्ट से पिर्पेर है但 का cyclبة में करते हूं पर यहां पर यहां पर यहां पर आसानी से याधी कर दिया ओर और नीचे ग्याइब और यहां पि आप तज यहां पर कर सकते हों तो यहां पर आसानी से आप चाओ तो उसके बाद next point जो आपको देखना है कि upcoming event के बारे में भी आपको idea होना चाहिए जैसे आपका dividend आता, bonus आता है उसके बारे में भी idea होना चाहिए क्योंकि जब भी dividend या फिर bonus आता है तो उस time पे जो spot का price होता है जो आपका underlying asset होता है, उस price में हमें थोड़ा सा adjustment देखने को मिलता है और वो adjustment यहाँ पे हमें derivatives में भी देखने को मिलता है तो dividend किनको मिलता है, जिनके पास spot में share होता है, जिनके पास delivery में share होता है cash में share होता उन्हीं को dividend मिलता future options वाले को छोटा मोटा dividend नहीं मिलता बड़ा dividend है तो वो futures वाले को भी मिलता है लेकिन छोटा मोटा dividend नहीं मिलता है लेकिन उसका adjustment हमें future options में भी देखने को मिलता है तो अगर आपको तो उसके बारे में आईडिया नहीं है यहां पे आप छोटा-मोटा नुकसान में जा सकते हैं लगबग आपका 1% के करीब नुकसान कभी भी हो सकता है इन सारे upcoming event की कारण तो उसके बारे में भी आपको update वहना और जब भी उस तरह का event आएगा या जिस दिन भी adjustment होगा उस दिन आप ट्वेड ना करें या फिर किसी पार्टिकुल स्टॉक्स में ट्वेड नहीं करना जिस दिन हमें adjustment देखने को मिले यह चीज भी आपको यहां पर ध्यान रखना और एक और चीज ध्यान रखना है यहां पर आपको illiquid stocks में trade नहीं करना वैसा stocks को avoid करना जहां पर आमें illiquidity जादा देखने को मिले तो illiquid stocks को हम कैसे identify करेंगे चले यह दिन में आपको बता देता हूं यहां पर वापस से option chain पर आगे और यह देख सकते हैं honey automation का आपका option chain है अब यहां पर देखें maximum strike price पर आपको illiquidity देखने को मिलेगा और यह आपका recent यहनी 25th of August expiry वाला और आज का date है 23rd of August यहनी expiry का दू दिन बचा है फिर भी इतना सारा strike price पर हमें illiquid देखने को मिलबा कोई trade नहीं हो रहा तो अगर आप इन सारे stocks में by chance trade कर लेते हैं तो आपको loss से कोई नहीं बचा सकता है इसलिए इन सारे stocks में trading क्या करना आपको avoid करना है ना सिर्फ इस आपको expiry में अगर यहां पर next expiry भी जाते हैं सप्टमबर मन्थ वाला भी जाते हैं तो यहां पर भी आपको हर एक strike price पर illiquidity देखने को मिलेगा illiquid दे कि generally options बाएर गलती करते हैं और इन सारे गलती से आप कैसे सीख सकते हैं कैसे overcome कर सकते हैं और इन सारे गलती कारण जो नुकसान होता उस नुकसान को avoid करके आप profit में कैसे convert कर सकते हैं उसके बारे मैंने आपको यहां पर detail से बता दिया उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर आपको ये विडियो पसंद आया प्लीज इस वीडियो को लाइक करके हमें इनका वेच किजिए, चैनल को सुबस्क्राइब नहीं किया है चैनल को सुबसेब नहीं किया है और साथ इसाथ बेल आईकन जोग दबा दीजिए ताकि जब भी हम नया वीडियो लेकिया है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें So that's all friends, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, जैहिन